हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है FLAVOURS TUBE में। तो आज हम आए हैं एक और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ, और आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो है soya keema samosa. तो ये जो soya keema samosa हम बनाएंगे, तो जैसे नॉर्मली, अ, samosa बनता है बिल्कुल वैसे ही बनेगा, लेकिन इसमें जो फिलिंग है, समोसे की पट्टी में जो हम फिलिंग, अ, भरेंगे वो हम जो soya chunks आते हैं, सोया वड़ियाँ आती है, उसका हम, अ, उसको ग्राइंड करके हम उसका कीमा बनाएंगे और फिर हम उसे तरह-तरह के मसालों के साथ हम उसकी एक बहुत ही टेस्टी, अ, फिलिंग बनाएंगे और उसी फिलिंग से हम ये जो soya keema samosa है वो हम बनाएंगे। तो बहुत ही टेस्टी, डिलीशियस और इंटरेस्टिंग रेसिपी है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले देख लेते हैं इसको जो soya keema samosa बनाने के लिए कौन-कौन से Ingredients लगेंगे। तो सबसे पहले हमें चाहिए होगा Maida, इसके अलावा हमें चाहिए होगा Ajwain और काला ज़ीरा। फिर हमें चाहिए होगा फिलिंग के लिए, अ, soya chunks, जिन्हें हमने पानी में सोक कर लिया है। इसके अलावा Tomato Sauce, Chilli Sauce, Green Chilli Sauce, अ, काजू, किशमिश और बादाम, अ, फ्राई करने के लिए तेल, अदरक, हरी मिर्च, धनिया पत्ता और सूखे मसाले जैसे कि हल्दी, नमक, लाल मिर्च पाउडर, धनिया, ज़ीरा और चाट मसाला। तो जो Maida है उसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे और थोड़ा सा बेकिंग सोडा भी हम इसमें डालेंगे डो बनाते वक्त। तो यही सब Ingredients हैं और इन्हीं Ingredients से हम ये जो soya keema samosa है वो हम बनाएंगे। ये जितने भी Ingredients हमने लिए हैं उसकी जो डिटेल्ड क्वांटिटी है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिख दी है, तो प्लीज़ आप उसे चेक कर लीजिएगा। तो सबसे पहले जो समोसे का डो है वो हम बनाएंगे। उसके लिए हम जो Maida है हम उसमें थोड़ा सा नमक और बेकिंग सोडा डालेंगे और फिर हम इसमें Ajwain और काला ज़ीरा वो हम इसमें, आ, मिला लेंगे। तो Ajwain और काला ज़ीरा डालने से जो samosa है उसमें एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और वो बहुत ही, अ, टेस्टी और डिलीशियस बन जाता है। इसका एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसमें। तो Ajwain, काला ज़ीरा, नमक, बेकिंग सोडा, इसको हम यूनिफॉर्मली मैदे में हम इसे अच्छी तरह से हम इसे मिला लेंगे।
फिर हम इसमें तेल या घी, रिफाइंड ऑयल या देसी घी, जो भी आपको पसंद हो, वो हम इसमें दो से तीन टेबलस्पून हम इसमें डालेंगे। तो हमने लगभग डेढ़ कप, डेढ़ से दो कप Maida लिया है, उसमें दो टेबलस्पून तेल या देसी घी वो हम डालेंगे और इसे अच्छी तरह से इस मैदे में हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो इस स्टेप को मोइन कहा जाता है। इससे हमारा जो samosa है वो बहुत ही खस्ता और एकदम क्रिस्प बनेगा। तो इस तेल या देसी घी को हम अच्छी तरह से इस मैदे में हम इसे मिक्स करेंगे और हम देखेंगे कि जब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे हाथ से मसलेंगे तो इसका एक दानेदार सा क्रम्बली टेक्सचर आ जाएगा। तो ये उसका इंडिकेशन है कि जो तेल या घी हमने इसमें मिलाया है वो अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो गया है। तो इस स्टेप को हमें दो से तीन मिनट तक करना है ताकि अच्छी तरह से तेल और घी मैदे में मिक्स हो जाए। तो मैदे में घी को अच्छी तरह से, घी या तेल जो भी, वो उसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद फिर हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें पानी डालेंगे और इसका हमें एक सॉफ्ट और स्मूथ डो गूंथना है। तो इसके लिए आपको थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी डालना है और इसे, इस डो को, मैदे और पानी के मिक्सचर को अच्छी तरह से अपने हाथों की मदद से उसे गूंथते जाना है। तो इसके लिए आप क्या करें कि आप अपने पास थोड़ा सा एक कप में आप Maida रखें और पानी रखें। तो ये जो डो है वो ना तो ज़्यादा टाइट होना चाहिए ना ही ज़्यादा स्टिकी होना चाहिए, एकदम बीच की कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए, ना ज़्यादा टाइट ना ज़्यादा सॉफ्ट। तो अगर आपको लगे कि जो डो है वो ज़्यादा स्टिकी हो रहा है तो आप इसमें थोड़ा-थोड़ा Maida आप इसके ऊपर स्प्रिंकल करें और उसे रोल करते जाएं। और अगर आपको लगे कि डो ज़्यादा टाइट हो रहा है तो आप थोड़ा-थोड़ा पानी, पानी के छींटे इसके ऊपर आप डाल सकते हैं। तो इसे अच्छी तरह से पाँच से छः मिनट हमें अच्छी तरह से इसे गूंथना है और इसका एक सॉफ्ट और स्मूथ डो हमें तैयार करना है। अगर डो सॉफ्ट होगा तो हम इसे अच्छी तरह से बेल पाएंगे और इसे इसके कोन्स बनाकर हम इसमें फिलिंग अच्छी तरह से भर पाएंगे। तो डो का सॉफ्ट और स्मूथ होना बहुत ज़रूरी है। तो पाँच से छः मिनट तक हमें इसे अच्छी तरह से गूंथते जाना है। तो लगभग पाँच से छः मिनट तक डो को अच्छी तरह से गूंथने के बाद हमारा जो डो है वो एकदम सॉफ्ट और स्मूथ बनकर तैयार हो गया है।
तो हमारा जो समोसे का जो डो है वो एकदम बनकर रेडी हो गया है। अब हम इसके छोटे-छोटे पेड़े बनाएंगे, छोटे-छोटे बॉल्स बनाएंगे। फिर हम इसे रोलिंग पिन की मदद से उसे रोल करके उसके कोन्स काट लेंगे और फिर हम इसमें फिलिंग भरकर उसे फ्राई करेंगे। तो बिल्कुल इसी तरह का डो हमें चाहिए, एकदम सॉफ्ट और स्मूथ। तो अब हम जो सोया चंक्स हमने पानी में सोक करके रखे थे लगभग 10 से 15 मिनट तक, उन्हें हम एक मिक्सर ग्राइंडर जार में हम उसे अच्छी तरह से उसे ग्राइंड करके उसका कीमा बना लेंगे, उसके ग्रैन्यूल्स बना लेंगे। अगर आपको सोया ग्रैन्यूल्स मिल जाएं, बाज़ार में मिलते हैं, तो आप वो डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं उसे सोक करके। लेकिन अगर आपको वो ना मिले, और जैसा कि मैं सोया की वड़ियाँ यूज़ कर रहा हूँ, चंक्स यूज़ कर रहा हूँ, तो पहले आप उन्हें 10 से 15 मिनट तक पानी में सोक कर लें और फिर उसे आप ग्राइंड करके उसका कीमा बना लें। तो अब हम इस सोया कीमा का मसाला बनाएंगे, एक चटपटा सा मसाला, इसका जो फिलिंग है वो बनाएंगे और फिर हम समोसे इसके फ्राई करेंगे। तो अब हम जो soya keema masala है, जो इसका फिलिंग है, वो हम बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। इसके लिए हम एक कढ़ाई में थोड़ा सा ज़्यादा तेल ले लेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे हींग, ज़ीरा और उसे क्रैकल होने देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे chopped अदरक और फिर हम इसमें डालेंगे chopped हरी मिर्चें। तो ये सारी चीज़ें डालने के बाद फिर हम इसे अच्छी तरह से स्टर कर लेंगे और 2 से 3 मिनट तक हम इसे स्टर करते रहेंगे ताकि इन सभी चीज़ों का फ्लेवर ऑयल में अच्छी तरह से आ जाए। तो लगभग 2 से 3 मिनट तक सभी चीज़ों को अच्छी तरह से फ्राई करने के बाद फिर हम इसमें जो सोया कीमा है वो हम इसमें डालेंगे। तो हमने लगभग इसमें एक कप एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा सोया चंक्स इसमें यूज़ किए हैं, तो इसलिए हमने उसमें थोड़ा सा ज़्यादा तेल लिया था ताकि अच्छी तरह से ये जो सोया ग्रैन्यूल्स हैं, जो सोया कीमा है, वो अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। तो सोया कीमा डालने के बाद फिर से हम इसे अच्छी तरह से स्टर करेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम जो है वो आप मीडियम और हाई के बीच में आप उसे रखें और उसे आप बीच-बीच में चेंज करते रहें। तो सोया कीमा को अब हम 3 से 4 मिनट अच्छी तरह से इसे मिक्स करते हुए, स्टर करते हुए हम इसे अच्छी तरह से भूनेंगे।
तो तीन से चार मिनट सोया कीमा को अच्छी तरह से ऑयल में फ्राई करने के बाद अब हम इसमें जो सूखे मसाले हैं, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया और ज़ीरा पाउडर, वो हम इसमें डालेंगे। तो जितने जितने भी सूखे मसाले हमने हमारे पास हैं वो हम इसमें डाल लेंगे एक एक करके। तो हमने डाल लिया हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया और ज़ीरा पाउडर। तो इन मसालों को डालने के बाद फिर हम इसे अच्छी तरह से हम इसे मिक्स कर लेंगे, इसे स्टर कर लेंगे। तो अगर आपको लगे कि जो मिक्सचर है वो थोड़ा सा ड्राई हो रहा है तो आप इसमें थोड़ा थोड़ा पानी भी डाल सकते हैं। ज़्यादा पानी ना डालें, बस थोड़ा थोड़ा पानी के छींटे आप इसमें डाल सकते हैं, लेकिन ज़्यादा पानी आप इसमें ना डालें क्योंकि हमें इसकी ग्रेवी नहीं चाहिए, एकदम सूखा मिक्सचर हमें चाहिए। तो आप ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा थोड़ा पानी आप इसमें डालें और इसे हम अच्छी तरह से छः से सात मिनट हम इसे फ्राई करेंगे। तो हमने अब तक इसमें नमक नहीं डाला हुआ है, तो अब हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। और नमक डालने के बाद फिर हम इसमें डालेंगे चाट मसाला। तो यहाँ एक चीज़ का ध्यान आप ज़रूर रखें कि चाट मसाले में भी नमक होता है, तो उसी हिसाब से आप इसमें दोनों चीज़ें एकदम बैलेंस करके डालें, नहीं तो ये जो फिलिंग है वो काफ़ी ज़्यादा सॉल्टी हो जाएगा। तो हमने इसमें नमक और चाट मसाला डाल दिया। तो अब हम इसे, जैसा कि मैंने कहा था, हम इसे छः से सात मिनट अच्छी तरह से फ्राई करेंगे मीडियम और लो फ्लेम के बीच में। तो अब हम इसमें जो सॉसेस हमारे पास थे, टमाटो और Green Chilli Sauce, वो हम इसमें डालेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे Tomato Sauce और फिर हम इसमें डालेंगे Chilli Sauce. तो टमाटो और Chilli Sauce डालने से इसमें एक सावर और स्वीट और Spicy, ये तीनों फ्लेवर इसमें आ जाते हैं, क्योंकि Tomato Sauce थोड़ा सा मीठा और खट्टा होता है और Chilli Sauce थोड़ा सा तीखा, तो इससे थोड़ा सा मॉइस्चर भी इसमें आता है और ये स्वीट, सावर और Spicy जो फ्लेवर हैं वो भी इसमें आ जाते हैं और एक बहुत ही अच्छा टेस्ट इसमें डेवलप होता है। तो ये सभी चीज़ें डालने के बाद फिर हम इसे तीन से चार मिनट तक और हम भूनेंगे। तो अब हम इसमें जो ड्राई फ्रूट्स हमारे पास थे, काजू, बादाम और किशमिश, वो हम इसमें डालेंगे। तो काजू और बादाम को आप छोटा छोटा चॉप करके इसके इसमें डालें और किशमिश आप इसमें होल डाल सकते हैं। तो इससे एक बहुत ही अच्छा नटी टेस्ट इसमें आता है और जब आप फिलिंग आप samosa खाते हैं और एक काजू या बादाम का क्रंच आपके मुंह में आता है तो वो भी बहुत ही अच्छा लगता है। काजू, किशमिश, बादाम, तो इससे एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर इसमें ऐड होगा।
तो हमारा जो soya keema masala है, जो फिलिंग है, वो लगभग बनकर रेडी हो गया है। तो एकदम आखिर के स्टेज में आप इसमें जो Garam Masala है वो आप इसके ऊपर थोड़ा सा डाल लें। तो गरम मसाले का फ्लेवर भी इसमें बहुत ही अच्छा जाता है। तो हमारी जो फिलिंग है वो एकदम बनकर रेडी हो गई है। तो Garam Masala डालने के बाद बस 2-3 मिनट आप इसे स्टर कर लें, मिक्स कर लें और हमारी जो फिलिंग है वो बनकर एकदम रेडी हो जाएगी। तो दोस्तों, हमारी जो soya keema masala की फिलिंग है वो एकदम बनकर रेडी हो गई है। तो एकदम आखिर में हम इसमें कोरिएंडर लीव्स, धनिया के पत्ते हम इसमें एकदम तोड़कर हम इसमें डालेंगे। तो हमारी जो फिलिंग है वो एकदम बनकर रेडी हो गई है। तो अब हम इसे गैस पर से उतार लेंगे और इसे साइड में ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो अब हम जो समोसे की पट्टियाँ हैं वो बना लेंगे। इसके लिए आप जो डो है उसके छोटे-छोटे पेड़े बना लें, छोटे-छोटे बॉल्स बना लें और उसे रोलिंग पिन की मदद से उसे एकदम फ्लैट आप बेल लें। तो जो थिकनेस है वो ना तो ज़्यादा पतली होनी चाहिए और ना ही ज़्यादा मोटा, एकदम बीच का जो थिकनेस है वो हमें चाहिए। तो अगर आप अच्छी तरह से इसे बेल पाएँ उसके लिए आप रोलिंग जो सरफेस है उस पर आप थोड़ा सा तेल या घी आप ग्रीस कर लें और जो रोलिंग स्टिक है उसके ऊपर भी आप थोड़ा सा तेल लगा लें। इससे ये अच्छी तरह से डो के ऊपर स्लाइड हो जाएगा और चिपकेगा नहीं। तो डो को फ्लैट हमें एकदम बेलना है और फिर आप एक चाकू की मदद से इसे दो हाफ्स में आप डिवाइड कर लें। तो इन दोनों हाफ से हम दो समोसे हम बना सकते हैं। तो अब हम जो samosa है, जो पट्टी हमने बनाई थी दो हाफ्स में डिवाइड करके, उसे हम अपने हाथ से रोल करके एक कोन जैसा शेप हम इसका बना लेंगे। जैसा मैं कर रहा हूँ आप वैसा ही कीजिएगा। और फिर हम इसमें जो फिलिंग है सोया कीमे की वो हम इसमें भर लेंगे। तो यहाँ आपको थोड़ी सी ऊपर से आपको जगह बचानी होगी, एकदम इसे ऊपर तक फिल ना करें, ऊपर से थोड़ी सी जगह आप रखें ताकि आप ऊपर से इसे पिंच करके प्रेस करके आप उसे बंद कर पाएँ। तो एकदम ऊपर तक आप इसे ना भर लें। तो आप ऊपर से थोड़ी सी जगह आप रखें और फिर आप अपनी उंगलियों की मदद से इसे आप पिंच करके इसे आप बंद कर लें। तो यहाँ ये स्टेप बहुत ज़रूरी है कि आपको इसे अच्छी तरह से प्रेस करके इसे आपको बंद करना है। अगर आप कोई भी थोड़ी सी जगह खुली रह जाएगी तो जब आप फ्राई करेंगे तो तेल समोसे के अंदर चला जाएगा और फिलिंग जल सकती है। तो यहाँ आपको अच्छी तरह से इसे प्रेस करके सभी साइड से, सभी जगहों से आपको इसे सील करना है। तो इसे अच्छी तरह से पिंच करके, प्रेस करके आपको सभी जगहों से इसे बंद करना है। तो हमारी जो समोसे की जो पूरी है डो और फिलिंग के साथ वो एकदम बनकर रेडी हो गई है। तो अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो इसी तरह से हम जो बाकी के जो बॉल्स हैं, जो पेड़े हैं डो के, हम बना लेंगे और फिर हम इसे रोलिंग पिन से, रोलिंग पिन और स्टिक की मदद से हम उसे फ्लैट एकदम बेल देंगे, उसे दो हाफ्स में डिवाइड कर लेंगे और फिर एक हाफ लेकर उसे कोन की शेप में हम उसे रोल करके हम इसमें फिलिंग भरेंगे और इसे अच्छी तरह से सभी साइड से, सभी एजेस से हम उसे पिंच करके, प्रेस करके हम उसे अच्छी तरह से बंद कर लेंगे। तो इसी तरह से हम जितने भी समोसे बन सकते हैं वो हम बना लेंगे और फिर हम इन समोसों को हम ऑयल में डीप फ्राई करेंगे। तो अब हम जो समोसे हमने बना लिए थे उन्हें हम डीप फ्राई करेंगे। इसके लिए आप एक कढ़ाई में आप थोड़ा सा ज़्यादा तेल ले लें, जैसा कि डीप फ्राई करने के लिए हम लेते हैं, और उसे आप हल्का सा गर्म होने दें। और फिर हम इसमें एक एक करके जो समोसे हैं वो हम इसमें डालेंगे। तो यहाँ ऑयल का टेम्परेचर कंट्रोल करना बहुत इम्पोर्टेंट है। ऑयल का टेम्परेचर ना तो ज़्यादा हाई होना चाहिए ना ही ज़्यादा कम, एकदम बीच का टेम्परेचर हमें चाहिए। इसके लिए आप जो गैस का फ्लेम है उसे आप मीडियम पे रखें। तो मीडियम फ्लेम पे ऑयल को तीन से चार मिनट तक आप गर्म होने दें। फिर हम इसमें जो समोसे हमने बनाए थे वो आप इसमें डालें और फिर आप जो ऑयल का टेम्परेचर है उसे मीडियम और हाई के बीच में आप उसे चेंज करते रहें। हाई फ्लेम पे आप ज़्यादा देर के लिए उसे ना रखें, हाई फ्लेम पे आप 10 से 20 सेकंड के लिए रखें, फिर आप उसे मीडियम फ्लेम पे ले आएँ और इसी तरह से आपको ऑयल का टेम्परेचर रेगुलेट करना है। तो अब हम इन समोसों को फ्राई करेंगे। तो आप ऑयल को थोड़ा सा करछी की मदद से आप उसे स्टर करते रहें। आप समोसों को डायरेक्टली ना छुएं, तो आप ऑयल को थोड़ा सा स्टर करते रहें और हमें इन समोसों को बीच-बीच में हमें इन्हें पलटते रहना है ताकि ये सभी साइड से अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन कलर पकड़ लें और एकदम क्रिस्प बन जाए। तो हमें इन्हें फ्राई करना है क्रिस्प गोल्डन ब्राउन होने तक।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हमारे जो समोसे हैं इसमें हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आ रहा है, लेकिन ये एकदम से फ्राई नहीं हुए हैं। तो इन्हें हमें कंटिन्यूअसली रेगुलर इंटरवल्स पे हमें इन्हें पलटते रहना है और जब तक ये अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन कलर ना पकड़ें सभी साइड से हमें इन्हें फ्राई करना है फ्लेम को एडजस्ट करते हुए, और ऑयल को आप थोड़ा सा स्टर करते रहें बीच बीच में। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारे जो समोसे हैं उन्होंने अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन कलर पकड़ लिया है। तो अब हम इन्हें ऑयल में से बाहर निकाल लेंगे। तो लगभग इसमें तीन से चार मिनट इसमें लग सकते हैं। तो आपको टाइमिंग का नहीं, आपको ये ध्यान रखना है कि गोल्डन ब्राउन कलर इनमें अच्छी तरह से सभी साइड से आ जाना चाहिए और यही उसका इंडिकेशन है कि हमारे जो समोसे हैं वो बनकर रेडी हो गए हैं। तो अब हम इन समोसों को एकदम ध्यान से हमने बाहर निकाल लेंगे क्योंकि ऑयल का टेम्परेचर बहुत गर्म है। तो इसी तरह से हम बाकी के जितने सारे समोसे हैं उन्हें हम ऑयल में डीप फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को एडजस्ट करते रहेंगे बीच-बीच में, मीडियम और हाई फ्लेम के बीच-बीच में उसे हम चेंज करते रहेंगे। ऑयल को हम स्टर करते रहेंगे और समोसों को रेगुलर इंटरवल्स पे हम पलटते रहेंगे और हम वेट करेंगे जब तक कि ये दोनों साइड से अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन कलर ना पकड़ लें और एकदम क्रिस्प, एकदम क्रिस्प ना बन जाए। तो इसी तरह से हम जितने भी समोसे हमारे हैं उन्हें हम फ्राई कर लेंगे। तो इन समोसों के साथ हम तली हुई Green Chillies हम इसके साथ सर्व करेंगे। तो इनका टेस्ट इसके साथ बहुत ही अच्छा जाता है। तो आप होल Green Chillies ले लें और गरम तेल में आप इन्हें डाल लें और निकाल लें और ज़्यादा देर इन्हें आप ना रखें, तो इन्हें डालकर आप निकाल लें। तो इनका टेस्ट समोसों के साथ बहुत ही अच्छा जाता है। तो दोस्तों, हमारा जो soya keema samosa है वो एकदम बनकर रेडी हो गया है, एकदम गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प। तो इसे आप अपनी मनपसंद चटनी या सॉस के साथ आप इसे एंजॉय करें और इसे गर्मा-गर्म सर्व करके इसे तुरंत आप इसे एंजॉय करें। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी, ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी और इसे आप अपने घर में ज़रूर ट्राई करेंगे। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल FLAVOURS TUBE को सब्सक्राइब करें और अपने फीडबैक्स, अपने सजेशंस नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। तो हम फिर मिलेंगे एक और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।